नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो अभी जामुन का सीज़न आ गया है, तो जामुन खाने के अलावा पीने के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है और बनाना आसान है। तो इसके लिए हमें क्या चाहिए, ढाई सौ ग्राम जामुन जो कि पके हुए होने चाहिए और बड़े-बड़े होने चाहिए। तो बड़ा जामुन जो होता है तो उसमें पल्प ज़्यादा निकलता है, तो इस तरह का होना चाहिए। इससे बड़े साइज़ का भी होता है पर हर समय नहीं मिल पाता है। तो इस जामुन को क्या करना है, हमें धो के साफ़ करके इसके पल्प को निकाल लेना है और बीज को अलग कर लेना है। या तो आप चाकू से कर लीजिए या हाथ से मसल के भी कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें इस देखिए इसकी गुठली को निकाल लेना है। इसे आप सुखा करके इसका पाउडर बना करके शुगर में भी इसका बहुत ही अच्छा यूज़ होता है। तो अब एक मिक्सी जार में इसका पल्प को डालेंगे हम और इसका अच्छा सा एक प्यूरी बना लेना है। तो अब इसमें हमें डालना है आइस क्यूब तीन से चार, जिससे कि ये पीसने में भी बहुत ही हेल्प करेगा और ठंडा तो बनाएगा ही। साथ में तीन से चार बड़े चम्मच हमें चीनी डालने हैं और इसे अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेना है। ये बहुत ही अच्छी तरह से ये ग्राइंड हो जाएगा। तो देखिए बहुत अच्छी तरह से हो गया है। आप चाहे तो वैसे भी सर्व कर सकते हैं, पर मैं इसे थोड़ा स्ट्रेनर से निकाल लूँगी तो थोड़ा सा स्मूथ हो जाएगा। तो इसे चम्मच के हेल्प से हमें इसके जूस को निकाल लेना है। तो अभी तक इसमें हमने पानी नहीं डाला है, आइस का ही पानी है जिससे इतना लिक्विड ही हो गया है। तो अब जार में लगा हुआ उसे हम डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से छान लेंगे। अब इसमें एक छोटा ग्लास पानी डाल देंगे। jamun shots है तो ये ज़्यादा नहीं पिया जा सकता है, तो थोड़ा-थोड़ा क्वांटिटी में ही सर्व करना होता है इसे। तो ये देखिए अच्छी तरह से ये इसका जूस जो है निकल गया है। अब इसे हटा देंगे। तो अब इसमें हमें डालना है काला नमक, तो आधा छोटा चम्मच काला नमक डाल देंगे। जामुन है तो इसमें एक कसैलापन तो होगा ही, उसको दूर करने के लिए हमने थोड़ा नमक और चीनी डाला है। अब इसे ग्लास में हम सर्व करेंगे। तो पहले आइस क्यूब डाल देंगे।
और अब डालेंगे हम जामुन का जूस। तो ये ढाई सौ ग्राम जामुन में तीन ग्लास अच्छी तरह से बन जाएगा तीन लोगों के लिए। और इस तरह से ये हमारा jamun shots बन करके तैयार हो गया है। किसी भी को आप सर्व कीजिए, बहुत ही प्रेम से पिएगा और ये बहुत ही फ़ायदेमंद है जामुन। और सीज़न में जब तक आता हो तो ज़रूर से लेना चाहिए। तो इस तरह से ये jamun shots बन के तैयार हो गया है। आपको एक ऐसा लगा अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें।